Hello everyone, welcome back to my channel, कैसे आप, I hope you all are doing well, so आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे विद्या सागर यूनिवर्सिटी की अगेन, ये भी एक गुर्मेंट यूनिवर्सिटी है, स्टेट यूनिवर्सिटी है, so इनकी तरफ से इन्वाइट के गए हैं, अप्लिकेशन फॉर पीएज़ी ए हैं, बट येस, उससे पहले इसे शेयर कर दीजेगा, अगर अगर अभी तक चानल को सब्सक्राइब नहीं किया है, so वो भी कर लीजेगा, so विद्या सागर.ac.in ये है वेबसाइट, एन इसी पर करना है आपको विजिट, इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाए तो इसी पर क्लिक करके, रेजिस्टर आप कर सकते हैं, right, और बाकी आप भूल जाएंगर पासफ़र्ट तो रिकवर कर लीजेगा, अकाउंट को, then यहाँ पर नोटिफिकेशन है, second number पर notification for PhD, अभी हम इस notification को देखेंगे, बाकी general inquiry आपको कुछ करनी हो तो आप इस ID पर mail कर स सकते हैं, then यहाँ पर menu को आप expand करके, युनिवर्स्टी वेबसाइट पर विजिट कर सकते हैं, admission notification यहाँ से भी डाउनलोड कर सकते हैं, so चलिए अब open करते हैं, notification को, so yes, यह है notification, 4th of April dated है, second notification for PhD program, for fellowship holders only, so subjects में, यहाँ पर economics है, English है, management है, philosophy है, then संस्कृत है, सांथली, biomedical lab, science and management chemistry, then CS, computer science and environmental studies, fisheries, science, geography, maths, remote sensing and GIS, physics and zoology, यह आपके oral subjects है, जिनके लिए आप अप्लाई कर सकते हैं, application form आपको online ही फिल करना है, portal हमने देख लिया, यहाँ से भी आप विजिट कर सकते हैं, यह links भी given है, right, 7th of April से start to application, last date है 22nd of April 2022, बाकि successfully जब आप complete कर लेंगे, सभी steps, that is application form को आरेंगे, sign वगएरा को करेंगे, ठीक है, सभी documents upload करेंगे, उसके बाद आपको 500 rupees application fee पे करनी होगी, correct, उसके बाद है, यहाँ पर आप बाद में edit भी कर सकते है, application details को, दो बार और payment के बाद भी, right, so, दो बार आपको chance में लगा, कि आप, अगर कुछ गलती हुई है, तो अपडेट कर सकते हैं, edit कर सकते हैं, now, यहाँ पे बस इतनी ही information and यही notification था, criteria आपको पता है, fellowship होनी चाहिए, बाकि आपके पास master's degree हो, I mean, यह जो relevant subject है, उसमें तो आप eligible है, apply करने के लिए, and अगर fellowship holders के लिए ही form है, तो obviously आप interview के लिए ही, I think यह direct है, तो entrance, I don't think ही होगा, बागी कोई update होती है, तो आपको बिता देंगे, अभी के रिए यह था update, यह थी notification from Vidya Sagar University, that is it for today, thank you so much for watching.